कैसे हैं आप लोग आई होप आपके तहियारी काफी चल दे होगी दोस्तों तो देखें कंप्यूटर एमसी क्यूज का पार्ट 15 है और इसमें भी आपको मिलेंगे कंप्यूटर के महत्तों पूंग एमसी क्यूज जो की UK SSSC गूरुप सी एक्जाम के लिए काफी महत्तों पूं ठीक है तो चलिए देखेंगे आज पहला कोश्चन इसमें देखिए टैक्स हाइलाइट करके एडिट मेन्यू से कॉपी क्लिक करने पर क्या होगा ठीक है अगर आप किसी टैक्स को हाइलाइट करते हैं और हाइलाइट करने के बाद एडिट मेन्यू से जैसे आप कॉपी पर क्लिक करेंगे तो निम्डमे से च्वा सोफिया होुगा प्षम साथ और झीऊ इसा से अधिन होगा ड्रइटि बी ऑन से कॉपी पर क्लिक करेंगे तो टेक्स जो अगा कोष्ण के तरफ कामांड का प्रियोग या ग्राफिक को वस्ताने के लिए किया जाता है उसके बाद सूचना को clipboard पर install किया जाता है ताकि उसे paste किया जा सके ठीक है ताकि उसे paste किया जा सके तो यहाँ पर question को आप थोगा समझे है question की थोगा language यहाँ पर difficult है दूस्तों यहाँ पर question में यह बूचा जा रहा है कि जिस command का प्रियोग text या graphic को हटाने के लिए किया जाता है एक ऐसी command जिसको हम text या graphics को हटाने के लिए करते है command को ताकि उसके बाद सूचना को clipboard पर store किया जाए और उसे paste किया जा सके या क्या करें यहां पर भी पूछे जारे question में ठीक है तो अगर हम उसको directly clipboard पर store करते है और paste करने के लिए सीधे हम क्या करते है हटाने के लिए directly हटा आगे या तो हम उसी की दुबार पृत्ती बना रहे तो फिर वो copy हो जाता है ठीक है यहां पर लेकिन copy नहीं पूछा जा रहा है यहां पर simply यह पूछा जा रहा है कि सीधे-सीधे graphics या टेक्स को जब हम हटाते हैं और उसको किसी अन्य जिगह paste करते हैं तो ऐसे को ऐसे जो हमारा पूरा systematic एक काम होता है उसको क्या बोल रहता है करत बोल रहता है जब भी आप right click करते हैं select करने के बाद अगर किसी text या graphics को आप cut करते हैं तो आप देखते होंगा कि सीधे हम उसको फिर store कर सकते हैं clipboard पर और paste कर सकते हैं तो ये हो गया इसका answer option भी cut चलिए अगला question देखते हैं जो एकदम अभी काटा या copy किया गया हो उसे insertion point पर clipboard content की copy को insert करने को dash dash का जाता है देखें बहुत difficult question भी आ रहे हैं इसी तरह के question आजकल पूछे भी जाता है group C exam में ठीक है पहले बहुत easy question आते थी पहले की पूर्व exam हो में हम देखें लेकिन आजकल जो computer related question बनने है तो थोड़ा उनका level उपर लग दिया गया ताकि जो हमारे computer की programming है क्योंकि आप एक कनिष्ट सायक बनेंगे या जो भी official post में जाएंगे group C के बाद वहाँ पर आपको इन सभी चीजों का अनुभा होना चाहिए ठीक है तो इसलिए ऐसे question आपकर आजकल डाले जा रहे है एक्जाम में तो यहां पर question में क्या बोला जा रहा है ध्यान से इसको समझें जो एकदम अभी काटा या copy किया गया हो यानि कि अभी एकदम cut किया गया हो या copy किया गया हो उसे insertion point पर clipboard content की copy को जो हमारी insert point पर clipboard content होगा ना उसी को हमने क्या करना है copy को insert करने को dash dash का जाता है तो ऐसे को बोल जाता है दोस्तों right answer लजाएगा पेश्ट करना है जैसा कि हमने उपर देखा भी सेम वैसा है दोस्तों इसको बोलते है पेश्ट करना होँ वहाँ cut किया था cut के बाद पेश्ट करें अब हम तीसरे चलाने में यहाँ पर पहुंच गया question के हिसाब से question बने question के जैसा आप देख रहे ना उपर से नीची तक क्रम उसी हिसाब से question बने तो इस कटना को बोलते है paste ठीक है option इस ही answer समझ में नहीं आ रहे तो कम से कम रट रट दीजे कहां पर करेंगे ठीक है तो यह तो बहुत ईजी है दोस्तों यह हमारे क्या होता है cursor cursor देखते है ना आप जो हमारी screen होती है computer में cursor जो होते है जहाँ जहाँ माउस ले जाते है वहाँ घूमते रहता है cursor तो blinking indicator होता है option B इस में सरी answer चले अगला question है keyboard पर पाई जाने वाला कोई akshar संख्या या प्रती क्या कहलाता है जिसे आप computer में type कर सकते हैं तो keyboard पर जो भी हमारे akshar letters होते हैं संख्या होते हैं जो numeric होते हैं और प्रती होते हैं तो इनको क्या कहा जाता है दोस्तों तो इनको बोला जाता है right answer option b character होते हैं character अलगा character होते हैं letters हो जाते हैं क्योंकि keyboard में आप देखते हैं numeric keys भी हैं alphabetic keys भी हैं उसके बाद symbolic keys भी होते हैं तो यह हो जाएगा हमारे character option b इस में सरी answer है चलिए आगले question के तरह पगते हैं उच device को क्या कहते हैं जो disk में रखी सूचना को पगती है और computer की memory में transfer करती है तो कौन सी device दोस्तों disk में रखी जो भी information होते है उसको read करती है और उसके बाद computer की memory होते हैं वहाँ पर transfer कर देती है तो यह device कहलाते है right answer option d, disk drive इसको बोलता है disk drive चलिए अगले question की तरफ बढ़ते है Excel में file खोलने और बंद करने के लिए किस बार का प्रियोग किया जा सकता है देखिए Excel से बहुत question बने है last time बना था Excel के formula होते है उसका symbol क्या होता है अब यहाँ पूझा जा रहा Excel में file खोलने की standard bar option B में बिल्गुल सही है हम यूज करते है standard bar का चलिए अगले question की तरफ बढ़ते है user और operating system के बीच intersection के तरिके को निमनलिकित में से कौन control करता है बहुत अच्छा question है भी तो देखिए दोस्तों user हो गया और operating system हो गया user हम हो गया जो हम पैट है काम कर रहे और operating system जो हमारे system में काम कर रहे है जिस पर हम काम कर रहे है for example हम smart phone का user हम हो गया smart phone में operating system हम देखिए आप जाए तो अलग-अलग होता है phone के इसाब से जैसे normally phone में हम देखते है operate system होता है android होता है अगर हम apple का phone देता है तो वहाँ पर iOS होता है, ठीक है, तो यहाँ पर simply यही question है, तो user और जो operating system होता है, उसके बीच intersection के तरीके को कौन control करता है, तो इसको control करता है दोस्तो, option A, user interface, ठीक है, option A सही answer हो जाएगा, user interface, चलिए अगला question देखते हैं, internet पर प्रियुक्त computer language, dash dash होती है, तो internet पर जो भी computer language यूज होती है, तो इंटरनेट पर जो हमारी language प्रियुक्त होती है, तो इंटरनेट पर जो हमारी language प्रियुक्त होती है, वो maximum time होती है, जावा, option C, इसमें बिल्कुल सही answer है, जावा language का यूज कह जाता है, चलिए, अगला question है दोस्तो, टैक्स को dash dash बनाने के लिए B पर click करते हैं, ठीक है, अब क्या करना है, यह option जो है उसके हिसाफ से आपने pick करना है यहाँ पर, तो टैक्स को हम क्या बनाते हैं, जिसके लिए B का उप्योग करते हैं, capital B, ठीक है, capital B का यहाँ पर symbol होता है, किसी भी टैक्स वगरा को हमने क्या करना है, अगर bold करना है, ठीक है, bold का मतलब जैसे पतली line में लिखा है, उसको मतलब हमने मोटा कर दिना है, ठीक है, ठीक है, यानि कि टैक्स की जो हम बोल सकते हैं, टैक्स जो हमें बिल्कुल नॉर्मल दिख रहा था पहले, वो टैक्स अब हमें थोगा dark के दिखने लगेगा, ठीक है, तो यह bold होता है, और इसका answer जाएगा option D, bold, ठीक है, control प्लस B होता है, हमारा bold, अगर यहीं पर हम दबाएंगे, अगर control प्लस U, तो control प्लस U, अगर जैसे हम दबाएंगे, तो text के नीचे क्या होगा, underline हो जाएगा, दोस्तों, तो यह भी एक shortcut की है, अगर text को डैस डैस करने के लिए, यहाँ आप हमारा यू पर control करते हैं, यू पर click करते हैं आता, तो फिर आपका underline आहन सलो जाता है, ठीक है, control प्लस U बराबर underline, control प्लस B बराबर bold, ठीक है, तो shortcut keys भी याद करिएगा, आप shortcut keys से भी question आते हैं, अगला है दीकिए, वह कौन से कुझी है, जो computer की memory की सूचना, और screen से characters को मिटा देती है, तो कौन से कुझी होती है, जो computer की memory की सूचना, जो सूचना हमारी memory में होती है, और इसके साथ screen से characters जितने भी होते हैं, वो उनको एकदम अड़ा देती है, erase कर देती है, ठीक है, तो इसको बोलता है delete key, बहुत ही simple है, delete key अगर हम दबाएंगे तो delete हो जा सकता है, यानि कि जब भी computer बनाया गया होगा, या program उसमें डाला गया होगा, और program डालने के समय डिस्क का content है, fix content है, जिसको हम लोग user change या जो हम लोग user उसको delete नहीं कर सकते है, यानि कि fix है, आपने देगा होगा कोई भी smartphone आप लेते हैं, for example, मैं आपको बहुत सरल भासा मे Play Store से download करते हैं, जो भी store है, Apple का यूज करते हैं, iOS store है, उनका अपना Apple store है, तो अगर वहाँ से हम किसी application को download करें, तो उसको delete कर सकते हैं, लेकिन आपने देखा होगा, phone में पहले से भी pre-installed हमारी application आती है, कुछ application ऐसी होती है, phone में, जो पहले से install होके राते हैं, नहीं phone में उनको हम जैसे click भी करते हैं, install करने के लिए, delete करने के लिए नहीं कर पाते हैं, तो यहीं चीज़ यहाँ पर computer के question में भी पूछा जा रहा है, निर्मान के समय ही computer में जो हमारा disk का content है, या user change है, जिसको user change है, erase नहीं कर सकते हैं, यह मीटा नहीं सकते हैं, वो होता है, इसमे अगला question देखते हैं, काफी इसमें difficult question आपको देखने को मिल ले हूंगे, ठीक है, लेकिन बहुत महत्तोपों है, याद रखिये गए इनको, प्रतेक अक्षर के लिए shift कुंजी का प्रियोग किये बिना, सभी अक्षरों को capital करने के लिए, किस कुंजी का प्रियोग किये जात किये होती है, वह जिसको बोलते है, caps lock की, ठीक है, caps lock की जैसे हम दबाते हैं, दोस्तों, उसके बाद जो हमारे alphabet है, अगर देखे, एल्फाबेट को capital करना हो, तो हमारे caps lock दबा दो, उसके बाद जो हमारे typing जो भी करेंगे हम, उसमें क्या होगा, capital letters आ जाते है, ठीक है, small letters च तो यह हमारा फाइल या फोल्डर में रख सकते हैं तो यह हमारा फाइल या फोल्ड जो हमारी परसनल फाइल होगी और कौन से फोल्डर में रहेगी तो राइट आंसर जाएगा इसका दोस्तों आप्शन भी माई डॉक्यूमेंट्स में रख सकते हैं इसको अगला को है ठीके डैस एक सेंट्रल कम्प्यूटर है जो बहुत से पीसी और कंप्यूटरों के लिए डाटा और प्रोग्रामों का कलेक्शन होल्ड करता है तो यहां पर आपने बताना है दोस्तों इन में से कौन स इसा डिवाइस है यह सिस्टेम है बोल सकते हैं जो बहुत से पीसी को में पर्सनल कंप्यूटर को वरकर स्टेशन को और अन्य कंप्यूटरों के लिए डेटा और प्रोग्राम को कलेक्शन होल्ड करके लगता है यानि उनके जोगले रखते हैं इसको बोला जाता है दोस्तो जो हमारा गोदाम होता है जिसको जहां हम सामान वगरा रखते हैं मैं कोई बहुत बढ़ा स्टार्ट अप कर रहा हूं बिजनेस कर रहा हूं फिजीकली तो मेरा एक गोदाम होगा वैसे वर्चुली यहां पर हम देखते हैं तो जहां पर बहुत से पीसी जुड़े हैं वरक कंप्यूटर के महत्वपूं MCQ पार्ट 15 बहुत ही अच्छे कोश्चन है दोस्तों अच्छे से इनको रट लीजिए जो कंप्यूटर की से चलिए बहुत महत्वपूं है आपके लिए ना के वल गुरुप सी एक्जाम के लिए वरन जितने वी अन्य एक्जाम होते हैं तो इसी तरह के कोश्चन आज की डेट में पूछे जाते हैं अब ओल्ड कोश्चन को टाइम चले गया अब डेटिद कोश्चन आ रहे हैं इंटरनेट से संबन्दीत इसके साथ कंप्यूटर के जो हमारी प्रोग्रामिंग है उससे संबनीत कोश्चन बनते हैं या हमारी जितने भी जो हमारे एक्सेस वाली सॉप्ट्वेर होते हैं लाइक MS वाइड हो गया इसके साथ MS पावर पॉइंट हो गया MS Excel हो यहां से कोश्चन बनते हैं ठीक है तो इन कोश्चन को आपने अगर समझ में भी नहाता है दोस्तों तो आपने कम से कम इसके ऑप्शन रट लेने हैं कि ए याद होना चाहिए एक दो बार देखेंगे तो याद हो जाएगा ठीक है चलिए मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में तब तक आप लोग अच्छे से अपनी स्टेडी करें थैंक्यू फॉर वाचिंग आइज जै हिंद जै उत्रा घंड